तातियों 1962 से सेमी कंड़ेक्टर इंडस्ट्री को भारत में स्थापित करने का प्रयास चल रहा था आज सक्सेस मिली है और ये सक्सेस केवल और केवल प्रजानवंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के क्लियर विजन और डिसाइसिव लीडर्शिप के कारण मिली है आज का दिन इतियास में दर्ज होगा आने वाली कई जनरेशन्स विकसेद भारत के निर्माण में आज के दिन को याद करेंगी आज एक साथ तीन तीन सेमिकंडर्क्टर यूनिट्स का भूमी पूजन है इन तीनों प्रोजेक्ट्स और हाली में हुए माइक्रोन प्रोजेक्ट इन चार को मिलाने से भारत में चार बड़े सेमिकंडर्क्टर प्लांट तयार होंगे और भारत में सेमिकंडर्क्टर इंड इंडस्ट्री फाउंडेशनल इंडस्ट्री है हर वो चीज जिसको ऑन या ओफ किया जाता है उसमें सेमिकंडक्टर लगता है चाहे घर में लाइट हो फैन हो फ्रिज हो टीवी हो स्कूटी हो बाइक हो कार हो ट्रेन हो एरोप्लेन हो फैक्टरी में लगने वाली मशीन हो कंप साइल फोनों हर चीज में सेमिकंडक्टर लगता है इसी लिए प्रदानमंद्री जी के आत्मो निर्वर भारत के मिशन में सेमिकंडक्टर इंडस्ट्री का बहुत ही महत्वपून रोल है और सबसे अधिक खुशी की बात यह है कि इन चार सेमिकंडक्टर प्लांट्स में से एक प्लांट भारत के नौर्थ इस्ट आज सम में आज लग रहा है कितनी खुशी का वो दिन होगा जब अमेरिका में योरोप में जापान में मेड इन आसाम, मेड इन गुजरावार और मेड इन इंडिया सेमिकंडक्टर चिप से बनने वाली कारे दोडेंगी लापटॉप बनेंगे, कंप्यूटर बनेंगे, मुबाइल फोन चलेंगे आज के इन तीनों प्लांट और माइक्रॉन के सेमी कंडुक्टर प्लांट में एक और खासियत है डबल एंजिन की सरकार में कैसे काम तीजी से होता है ये चारों के चारों प्लांट इसका उधारण है माइक्रॉन के प्लांट का माने ब्रदान मत्री जी ने अपने अमेरिका की स्टेट विजिट के दौरान जूम 2023 में अप्रूवल किया 90 दिन के अंदर अंदर गुजरात सरकार ने जमीन दी सारी की सारी पर्मिशन्स दी और फैक्टरी का काम चालूआ वैसे ही मोदी जी अपना खुद का रिकॉर्ड खुद तोड़ते हैं टाटर और सीजी पावर के प्लांट 29 परवरी 2024 में अप्रूव हुए और 15 दिन के अंदर अंदर आज माने प्रदान मंत्री जी इन तीनों प्लांट का भूमी पूजन कर रहेंगे ये विश्व में रिकॉर्ड है ये संभव होता है अभी जब प्रदान मंत्री जी नरेंदर मोदी जी जैसा डिसाइसिव लीडर एक देश में आते हैं राज्य और केंदर सरकार दोनों पनी पूरी ताकत लगा दी